पहले से कभी शौकता है कुछ खाना बनाने का या जैसे घर जाते हैं साम को ना तो बच्चे कहता है पापा पैटीज बचा है तो दे दो एक पीस तो मैंने बोला रूख जो बेटा अपना एक पैटीज तैयार करता हूं तो पैटीज जरा खा के बताओ फिर कस्टमबर को पूछेंगे कैसा लगेगा तो उसने बोला पापा सही है तो फिर मैंने उस दिन से स्टार्ट करते हैं तो से कैसा है रिस्पॉंस मिला इस पैटीज बढ़िया है सब कुछ सही है हालका भी है ज्यादा नहीं है और इसमें पहली बात तो यह पैटीज में जल्दी मखन मुखन लगता नहीं है अगर इसको मखन तेल उल्टा ही निक कि अगया है विक्के चने उसमें प्याज टमाटर शिम्ला मीच गिरियां है पनीर शिमला मीर्च थंडी दिन में जो है कंसक्रम 10-12-13 पैकट निगलना सुरू हो लाती है ầy स्वारा पैकेट निकलने शुरू माथ्या कितनी दिन में कर लेते हो पैटी देनश ओने 200 उतना तक हो जाता है ठंडी दिन में गर्मी में यही लेक्ष नदे नहीं किया का है अब बिखता ही नहीं है ज्यादा करके यहीं चलना है शाशिकाल तुसी बगाना टाइमस मैं शिप्रीत कॉर अक्सर जट सानु थोड़ी पहुती चिप लग दिया यह शाम दे टाइम जटला पुर्दी की कुछ खाना है कि कुछ हल्का फुलकाई खा लेया जाएगी कुछ स्न थो अनुद दिखावांगे कि कि तड़ा को यहीं इस पैटी नो बनाया जान दा है तो यह कैसे यह पैटी को आप बनाते हो भेटी है पनीर वाली तो दूसरा यह वाला जो है यह चाकु नाल करके उसको तैयार करते हैं खोल के तो मखन से कैसे वो खुल जाती है सेग दुआरा यह अंदर में सेग लगाते हैं यहां पर तुसी देख साकते हो कि पहला उच्छे मखन लगाया जांदा है पैटी नो खोलेया जांद तो उसकी स्टफिंग जेड़ी है उसकी दिखाई हैं तो पहले से कभी शौक ता कुछ खाना बनाने का या जैसे घर जाते हैं सामको ना तो बच्चे कहता है पापा पैटीज बचा है तो दे दो एक पीस तो मैंने बोला रूख जो बेटा एक आपना एक पैटीज तैयार कर पैटीज जरा खा के बता फिर कस्टमबर को पूछेंगे कैसा लगेगा तो उसने बोला पापा सही है तो फिर मैंने उस दिन से स्टार्ट कर दिया कब से किया यह स्टार्ट यह पाँचे में नहुआ हुआ तो पहले क्या बनाते थे घर फेले छोले कुल्चे बगरा बेशत हैं तो तो टैम जैसे साड़े आट बजे जाते हैं वहां पर खोल खाल के उसको बना के खिलाएं तो दूसरे बच्चे बोलना लगा है मेरे को देतो पैटीज ही खता हुआ हुआ है बढ़िया है सब कुछ सही है हलका भी है ज्यादा नहीं है भारा और इसमें पहली बात तो अकसर यह चीज़े सुनते हैं आलू पैटी पनीर पैटी यह सब सुनते पर ऐसी स्टफिंग वाली पैटी जब है यह बनाने का कैसे ख्याल आया तो ही जब जब घर जाते हैं साम बनाया वह चीज बनाई पर मतलब आपके दिमाग में कभी चीज आई होगी कुछ नया ट्रा तक तब पैटी खुलना सुरू हुआ तो कितने रुपे की पैटी होती है यह चालीस वाली है तो वह पहला एक साट वाला था पनीर वाली अब महगाई के अनुसार थोड़ा बाड़ गया है तो उसका 10 रुपे रेट बढ़ा दियां 70 रुपे हो गया है कि कितने तरह की टमाटर शिम्ला मीर्च जर करें घृचा वें पनीर ऑफ्रेम पनीर उस्ट लोगों को कैसे पसंद आती लोगों का आते मदवक आते हैं इसको खाने की स्रफु जब गौल चीसको साटाने के लिए खाने के लिए दूर-दूर से आते हैं पहले वीडियो गया हुआ था तो को कोई चंडी कर साते हैं को पढ़ियाला साते हैं तब जैसे यहां भाईया सब भी रहता है को नहीं दूर सफर तो सेरपूर से पूरा से हर जगा से कभी सोचा था कि इतनी अच्छी है आप इंवेंशन सी करोगे यह अलग चीज बनाओगे इसका रिस्पॉंस अब मिलेगा अच कर देन ने करें तक का यह इतना सुझा निकलन जाता है कितने बच तक होते है आप साथ mismosड़े-10 वजय लगा देता हूं और और 8 बजह तक में चाय तो थारी पके सब्सक्राद कशुरू करता था ऑफ शुरूअगर चुनेली सकथ लूबशивается कर दो है तो अब घर में पहले पहले और ऐसा काम करता था क्या आप नहीं चुरूब massive पहर सुरू से छोले कभिए तो बदले आप दोनिया घर जारी हम भी बदलते हैं और पीटिज नहीं बिखती है अब टरही ज्यादा करके यही चल रहा है लोरब दूर नूर्ड प़ंड़नां के खा अवासे अधेने क्कि अज्ऎज पाथbanked तो आनों भी जल तो जल जड़ी लोगे आना दी फिरोज गंदी मार्केट विच आना चाहिए ते एना तो एप पैटी जरूर ट्राय करनी चाहिए कि क्योंकि किनी वार शाम दे टाइम ते काफी मन कर जाना है कुछ स्नैक आइटम खान दा ते एते आके एप पैटी जरूर खा पादे नालु दे आना टाइट।